असलाम एकुम डियर स्टूडेंट आज जो हम फीचर पढ़ने जा रहे हैं वो यह पढ़ने जा रहे हैं कि अलेक्ट्रॉनिक्स इबुक्स हो या प्रिंट इबुक्स हो अब बुनियाद यह मकसद दिये कि बच्चों की रीडिंग इंगेजमेंट कैसे बढ़ाई जाए जब भी हम कोई कहानी बच्चों के साथ पढ़ते हैं तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि बच्चे उस कहानी को उतनी ही अटेंटिवली जहां से शुरू किया था उतनी ही अटेंशन से उसको खतम करें यह बच्चे बीच में बोर हो जाएं वो सुनना बंद कर दें उनके अटेंशन कहीं और चली जाए और वो कहानी पे उनका फोकस खतम हो जाए तो असर में रीडिंग इंगेज्मेंट है कि यह एक अबिलिटी है कि जो भी कहानी पढ़ रहा है या लर्नर है वो अपना फोकस मिंटेंड रखता है अपनी रीडिंग में तो यह कैसे हासिल किया जा सकता है हमारे पर स्टेडिस यह हमें बताती है कि इसके बहुत से इंट्रेस्टिंग तरीके हैं किताब में दुबारा देखना शुरू कर देते हैं इसका मतलब यह हुआ कि बच्चों के attention को focus रखने के लिए और उन्हें engage करने के लिए एक-10 मिलट की कहानी में आपको बहुत दफा comments करने पड़ेंगे और उनको बार-बार उनकी attention को वापस लेकर आना पड़ेगा क्योंकि attention बहुत ही असानी से divert हो जाती है अब बुनियादी तोर पर जो reading engagement है ये खुद एक mechanism है किस चीज के लिए ये वो mechanism है जिसके अंदर जब दो-तीन लोग हम मिलके पढ़ रहे होते हैं teacher और students या parents और बच्चे तो बार-बार उन्हें इस engagement mechanism के तुरू कहानी की तरह वापस लेकर आते हैं जिसके थुरू उनकी जो literacy skills है वो improve होती है direct influence करती है हमारी reading engagement इन चीज़ों के थुरू influence होती चले जाती है सबसे पहले ये कि type of task क्या है जो आप कहानी उनको पढ़ा रहे है उस कहानी के अंदर कितनी manipulative features हैं materials क्या हैं उसके अंदर manipulative figures कौन कौन से हैं उसके अलावा आप कितनी अच्छी तरीके से कहानी पढ़ाते हैं वरवर scale folding कैसे करते हैं बच्चों को वापस कैसे लेकर आते हैं कहानी के plot की तरफ उन्हें किस किसम की feedback दे रहे हैं और ये के कहानिया पढ़ कैसे रहे हैं ये itself एक बहुत important feature है बच्चों की जो attention है वो narrative material की तरफ बिलकुल आप उसको engage कर सकते हैं reading exercises की तरफ engage कर सकते हैं और उसके अंदर सबसे important चीज़ आती है हमारी के हमारी जो interaction है बच्चों के साथ हम कितना उनको encourage कर रहे हैं और definitely वही उनके outcomes में बहतरी लेके आता है यह आपके सामने कुछ examples हैं कि अगर आपके पस stories हैं और e stories हैं तो आप उनको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं तो emergent literacy skill में समझें कि पहले आ रहा है आपका alphabet knowledge तो definitely आपके जो e-book है उसके अंदर कुछ letters होंगे जिसको आप click करेंगे hot spot को तो उसकी pronunciation बता सकता है आप कुछ words को जो है highlight कर सकते हैं वो बार-बार आपको repeat करके वो word सामने ला सकता है या उसकी sound या pronunciation आपको repeat करके आप सुना सकते हैं बच्चों को और teacher क्या करेगा इसमें टीचर जो है वो point out करेगा उन letters की तरफ या उन words की तरफ अगर वो print awareness से related important चीज़े हैं तो जो text है computer में लिखावा हूँ आपके सामने मौजूद है computer उसको read कर सकता है उसको highlight कर सकता है उसके alternative words बता सकता है और उसके बाद जो है जो important चीज़े हैं आप उसको pinpoint कर सकते हैं उस text को और बच्चे को कह सकते हैं कि वो in words को बोलें या वो आपके साथ reading में शामिल हो जाएं आप use and understanding of language जो है इसको कैसे immersion literacy skill है digital feature में कैसे teacher इस्तेमाल करें इस किसम के सवालाद जो है कि मुक्तलिफ characters के बारे में कि उसने ऐसे क्यों किया या उसकी मुक्तलिफ किसम की आवाजे कैसे हो सकती है so अब teacher क्या कर सकता है ये interactive features computer के अंदर भी मौजूद होते है teacher जो है वो बच्चों से interesting question कर सकता है जैसे कि आखिर इसकी अवाज इतनी भारी क्यों है या पतली क्यों है या इसने ऐसे कपड़े क्यों पहने वे हैं या ये इस तरह क्यों ही चल रहा है तो ये जो different questions हैं जो हम character के images को देखके समझते हैं इसको teacher जो है इसके थूरू बच्चों को engage कर सकता है तोड़के लंबी terminologies को आसान तरीके से बच्चों को सिखा सकते हैं या कुछ ऐसी terminologies जो sound कुछ और करती हैं पर words में कुछ और हैं फॉर एक्जेपल हो सकता है वो कोई French के words हो पर English में इस्तमाल होए हो तो वो उनको बता सकती हैं कैसे pronounce होंगे comprehension आपकी e-book में क्या feature है आपकी word definitions हो सकती है computer के अंदर उसके लावा computer आपको graphics बताता है text के साथ साथ उसके अंदर मौजूद होते है computer कहानी आपको खुद पढ़ के सुना सकता है जिससे आप बार बार पढ़ सकते हैं और असानी से समझ सकते हैं टीशेर क्या कर सकते हैं वो भी computer के साथ जो extra terminologies हैं या explanation हैं वो दे सकते हैं कि ये चीज़े क्या थी कोई background information बता सकते हैं उस कहानी के बारे में कि ये कहानी ऐसे शुरू ही थी आगर वो कोई history का वाक्या है तो multiple reading text की example दे सकते हैं उनको उसी वकर दिखा सकते हैं reading engagement and expansion of activities इसके अंदर क्या चीज़े आ जाती है computer के अंदर क्या होगी चीज़े digital animation मौझूद होगी sounds मौझूद होगी games activities मौझूद होगी लेकिन teacher क्या कर सकता है teacher के अपने सवालात पुछ सकता है अपनी आवाज उसके अंदर add-on कर सकता है अपने facial expression दे सकता है जब वो कहानी को पढ़ रहा है और puppets को और इस किसम की चीज़ों को यूज कर सकता है इस तरीके से जो digital features हैं जब teacher support करता है बच्चों को वापस उनकी तरफ लाता है definitely बच्चों की reading engagement होती ही होती है